हाय एवरीवन, सो मैं हूं bhawna bathla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी की Tarot कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं आपके पर्सन के EVENING THOUGHTS, यानी आज शाम आपके पर्सन आपको लेकर किस एनर्जी में है, क्या सोच रहे हैं, ये हम देखेंगे, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस बनाऊँ तो फटाफट से इस वीडियो को लाइक करना है, ठीक है। फेसबुक पर है तो फॉलो कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। मेरा WhatsApp GROUP आप ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। साथ ही साथ अगर आप हमारे प्रोडक्ट्स लेना चाहते हो, मेरे कोर्सेज में एनरोल करना चाहते हो तो मेरी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मेरी टीम का नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। स्पेसिफिकली अगर आप एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हो, सेपरेटेड हो अपने पर्सन से और जानना चाहते हो किस हाल में है वो आज शाम को, तो ये रीडिंग आपके लिए है। जब मैं कार्ड्स को शफल करूँ तो अपने पर्सन के बारे में सोचिए। And one more thing guys, मैंने एक और चैनल क्रिएट करा है the Wheel Of Fortune 1111, and, uh, इस चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो प्लीज़ उस चैनल को भी सब्सक्राइब करें और डेफिनेटली वहां पर भी उतना प्यार दे जितना आपने यहाँ पर दिया है। तो please go and do subscribe that channel also. Thank you. चलिए तो अब स्टार्ट करते हैं आज रीडिंग। जब मैं कार्ड्स को शफल करूं, जैसे मैंने कहा, तो अपने पर्सन के बारे में सोचिए, ठीक है। चलिए चेकआउट करते हैं। Please divine universe, angel, spirit guides बताएं मेरे व्यूअर्स को कि क्या सोच रहे हैं उनके पर्सन आज शाम, किस हाल में हैं उनके पर्सन आज शाम, जिस पर्सन के साथ वो डील कर रहे हैं, क्या एनर्जी है उनके पर्सन की आज शाम। सबसे पहले मून का एनर्जी, चलिए moon, queen of wand, five of wands, the chariot, ten of pentacles, nine of pentacles sorry, and the emperor, ten of pentacles, okay fine, ten of swords is also here, one more I will, king of swords, और बॉटम में हमारे पास है थ्री ऑफ कप्स की एनर्जी भी है। ओके, तो ये ऑल ज़ोडिएक साइंस के लिए रीडिंग है। तो Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpion, Pisces, Taurus, Virgo, Capricorn and Aries, Leo, Sagittarius, सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए रीडिंग है, ठीक है। ओके, सो सबसे पहले ही मतलब I can see कि मून की एनर्जी, टेन ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी, फाइव ऑफ वैंड्स की energy, my god, okay. So guys, uh, मतलब जो मुझे आपके पर्सन दिख रहे हैं ना, डेफिनेटली वो, uh, खुश तो नहीं है, ठीक है। बहुत मतलब आसपास बिल्कुल भी सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है उनकी ज़िंदगी में इस समय। मून की एनर्जी मुझे थर्ड पार्टी सिचुएशन दिखा रही है। ऐसा लग रहा है जैसे आप लोगों के पर्सन जो है वो थर्ड पार्टी की तरफ बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए हैं। ये थर्ड पार्टी ना बहुत ज़्यादा शातिर है, मतलब बहुत चालाक है।
किसी रीजन मतलब अपनी जैसे एक होता ना कि आ, अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में लेकर कोई लालच देकर आपके पर्सन को जैसे इसने फंसाया है, वो लालच पैसों का भी हो सकता है, नेम फेम किसी भी चीज का वो लालच हो सकता है। तो कोई लालच देकर जैसे उन्होंने ना आपके पर्सन को फंसाया है एंड मतलब काफी शातिर है ये थर्ड पार्टी, और डेफिनेटली आपके पर्सन इस थर्ड पार्टी सिचुएशन में उस एक लालच की वजह से फंसे हैं। थर्ड पार्टी को भी बहुत जल्दी ना I believe जैसे ये रियलाइज हो जाएगा कि उन्होंने बहुत गलत करा है, क्योंकि थर्ड पार्टी के कर्मा अब मुझे ऐसे दिख रहा है जैसे बहुत अटैक करने वाले हैं उनको। देखो यहाँ पर ये एनर्जी है, मून की एनर्जी मुझे ये चीज भी शो कर रही है थर्ड पार्टी सिचुएशन, साथ ही साथ ये भी शो कर रहा है कि जैसे जो थर्ड पार्टी है ना उसने बहुत नेगेटिव आपके पर्सन के माइंड में भरा, यानी आपके पर्सन जैसे आपसे प्यार तो बहुत करते हैं, ठीक है, लेकिन थर्ड पार्टी ने जैसे उनके दिमाग में ये चीज भरी है कि आप उनके साथ टाइम पास कर रहे थे या आप उनके साथ सिर्फ टेकन फॉर ग्रांटेड उन्हें ले रहे थे, आपके साथ जो उनका रिश्ता था इट वाज लाइक वो वो बिल्कुल भी मायने नहीं थे उस रिश्ते के, उस रिश्ते का कोई फ्यूचर नहीं है, आप उनके लायक नहीं हो, आपको बहुत ज़्यादा डाउन फील करवाना उनकी नज़र में, आपको नीचा दिखाना उनकी नज़र में, ऐसे काम थर्ड पार्टी ने करे हैं। आपके पर्सन के दिमाग में ये चीज़ें ना उन्होंने जैसे इम्प्लांट करी हैं। आपके पर्सन लेकिन आपसे इतना प्यार करते हैं कि उन्होंने शुरू शुरू में जैसे इन चीज़ों पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करा, उन्होंने कोशिश करी कि ये चीज़ें क्लैरिफाई करें आपसे आकर, लेकिन सिचुएशन ने कभी ऐसा होना ही नहीं दिया। मतलब मैं कहूँगी कि डेस्टिनी या तो नहीं चाह रही थी कि अभी ये क्लैरिटी मिले उन्हें, उन्होंने जबकि बहुत कोशिश करी कि आपसे आकर क्लियर करे क्या वाकई में ये चीज़ें हैं, क्या वाकई में आप सिर्फ उनके साथ टाइम पास कर रहे हो, क्या वाकई में आपकी ज़िंदगी में कोई और भी है, मल्टीपल पार्टनर्स भी हैं या ऐसा कुछ, क्योंकि आपके पर्सन के दिमाग में बहुत ज़्यादा लाइक Negativity, धोखे का खतरा, चीटिंग का खतरा मुझे यहाँ पर मतलब जैसे इम्प्लांट करा गया है, वो एनर्जीज दिख रही हैं, जिस कारण आपके और आपके पर्सन के बीच में ये दरार पैदा हुई है। ठीक है। आ, अच्छा, मुझे ये भी दिख रहा है जैसे आपने बहुत कोशिश करी, ठीक है, आपके पर्सन ने तो कोशिश करी, उनको क्लैरिटी नहीं मिली आपसे, ठीक है, जबकि वो क्लैरिटी चाह रहे थे, लेकिन अगर आपकी एनर्जी देखी जाए ना तो आपने भी बहुत कोशिश करी है कि आप अपने पर्सन से क्लैरिटी लो कि आखिर क्यों दे रहा है तू मुझे नो कॉन्टैक्ट, या क्यों दे रही है तू मुझे नो कॉन्टैक्ट, क्यों मुझसे बात नहीं करनी, आखिर ऐसा क्या हुआ कि इतने लंबे टाइम पीरियड में, जितना भी लंबा आपका रिलेशनशिप है, पाँच साल, छः साल, सात साल, तो you were like आपको ये था कि पाँच साल, छः साल, सात साल में आपको ये चीज़ें याद नहीं आई जो अब इस समय आपको याद आ रही हैं, इस समय आपको समझ में आ रही हैं, तो इतना लंबा क्यों खींचा इस रिलेशनशिप को अगर मेरे साथ जिंदगी भर नहीं रहना था, ये आपकी फीलिंग्स है।
आपने बहुत क्लैरिटी पाने की कोशिश करी, लेकिन उस, उस क्लैरिटी आपको नहीं दी गई आपके पार्टनर के थ्रू। आपके पार्टनर ने सिर्फ आपसे फाइट करी, आपको कुछ भी क्लियरली नहीं बताया कि आखिर क्या है क्या नहीं है। द रीजन इज क्योंकि वो खुद ही क्लियर नहीं है इन चीज़ों को लेकर। जब तक तो वो खुद ही क्लियर नहीं है, खुद ही वो कंफ्यूज्ड हैं, खुद ही कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, तो वो आपको क्या क्लैरिटी देंगे? खुद ही उनके अंदर कोई अवेयरनेस नहीं है इस रिलेशनशिप को लेकर, खुद ही उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या है इस रिश्ते का फ्यूचर, कैसे दें आपको कमिटमेंट, नहीं पता उन्हें खुद, ठीक है। और जब आपको भी क्लैरिटी नहीं मिली और उस इंसान ने आपसे बहुत बदतमीजी से बात करी, आपसे फाइट करी, ठीक है, इस रिश्ते की अहमियत को, इस रिश्ते में जो समय द-, दिया गया है, इस रिश्ते को में जो आपने इतना कुछ इम्प्लांट करा है, अपना इन्वेस्ट करा है, अपना टाइम, अपना प्यार, अपनी केयर, उस सबकी परवाह ना करते हुए उन्होंने आपको, आपके साथ चीटिंग करी, आपको धोखा भी दिया, आपसे झूठ भी कई मामलों में बोला है, छोटी सी बातों के बतंगड़ भी बनाए हैं इस इंसान ने, मानती हूं मैं उस चीज को। बट द सिचुएशन मेनली यहाँ पर ये दिख रहा है दैट जब आपको ये सब सुनाया गया ना, जब आपकी बातों की कदर नहीं करी गई, आपकी वैल्यू नहीं करी गई, ठीक है, तो आप भी पीछे हट गए। आपने सोचा ठीक है यार, अब ये पर्सन आएगा तो ये खुद आएगा, अगर ये मेरी तकदीर में है तो ये खुद आएगा, वरना ठीक है मैं भी बात नहीं करूंगी। तो इट वाज जो अभी मुझे एनर्जी दिख रही है, आप भी उनसे बात नहीं कर पा रहे हो क्योंकि आपकी खुद की अपनी आ, मतलब वो एक सेल्फ रिस्पेक्ट जिसे मैं कहूँ वो है, और आपके पर्सन भी आपसे बात नहीं कर रहे हैं क्योंकि उनके दिमाग में भी बहुत गलत फहमियां दिख रही हैं मुझे, ठीक है। तो अब ऐसी सिचुएशन में फिर रिश्ता कैसे बनेगा? ऐसी सिचुएशन में क्या होगा? आप दोनों कैसे मिलोगे आपस में? गलत फहमियां, ये नेगेटिविटी कैसे हटेगी? मुझे तो यहां तक भी दिख रहा है कि जिससे अगर कोई थर्ड पार्टी है ना, तो ये थर्ड पार्टी ने मतलब मे बी ये थर्ड पार्टी इज लाइक जैसे कोई स्पेल्स, Black Magic समथिंग ऐसे भी करना का ट्राई कर रही है टू अट्रैक्ट योर पर्सन, क्योंकि इसको भी कुछ मतलब है आपके पर्सन से। मे बी आपके पर्सन बहुत अट्रैक्टिव है, पावर है, पैसा है और समथिंग कुछ मतलब है, इसको भी कुछ मतलब है, तभी ये ये सब कर रही है। प्यार और इमोशन कनेक्शन, इमोशनल कनेक्शन आपके पर्सन और थर्ड पार्टी में तो है ही नहीं। डेफिनेटली बहुत डिस्टर्बेंस है, कलेश मचते रहते हैं उन दोनों के बीच में, लेकिन फिर भी थर्ड पार्टी उन्हें छोड़ना नहीं चाहती है। थर्ड पार्टी पूरी पक्की होकर बैठी है, she will not leave your partner, वो आपके पर्सन को नहीं छोड़ेगी। गेटिंग माय पॉइंट्स? आपके पर्सन ऑलमोस्ट इस रिलेशनशिप में बहुत प्रैक्टिकल होकर चले, इमोशनल होकर वो कभी नहीं चले हैं, वो बहुत प्रैक्टिकल होकर चले हैं आपके रिलेशनशिप में।
आपने ये चीज़ देखी होगी कि बहुत आपको भी मैनिपुलेट करा है, बहुत डोमिनेट करा है, आपको खुद उन्होंने बहुत चलाया है और आपने सिर्फ उनकी बातें इसलिए नहीं मानी कि आप दब जाते हो और या वो हो, मतलब आपने उनकी बातें इसलिए मानी है क्योंकि आप उनसे जेन्युइनली प्यार करते हो और उस प्यार की रिस्पेक्ट के कारण आप उनसे उनकी बातें मान रहे थे। इस प्यार की रिस्पेक्ट के कारण आपने उनकी हर बाउंड्रीज को क्रॉस नहीं करा। उन्होंने अगर ये चाहा कि आप किसी और से बात नहीं करो तो आप किसी और से बात भी नहीं कर रहे थे। आपके पर्सन आपको लेकर बहुत पोजेसिव थे जब वो रिलेशनशिप में थे, उन्हें नहीं पसंद था आप उनके अलावा किसी और की सुनो, किसी और से बात करो, किसी और के साथ घूमने जाओ और समथिंग, मतलब काफ़ी पोजेसिव थे। और इवन अगर मैं आज ये पूछूं ना आपसे तो आप ऐसा ही कहोगे मुझे, यार ये पर्सन मेरे लिए इतना पोजेसिव था मैम, और इट वाज लाइक सडनली इतना चेंज कैसे? तो मैंने बताया ना, सडन चेंज जो आया है वो थर्ड पार्टी उसका रीज़न है, Black Magic स्पेल्स उसके रीज़न से। देखिए अब आगे अगर हम चले ना तो इट वाज लाइक कि जैसे यहाँ पर नाइन ऑफ पेंटिकल्स यानी <clears throat> sorry nine of pentacle is specifically showing me the aloneness, जो अकेलापन आपके पर्सन महसूस कर रहे हैं। अगर आप इनकी जगह देखोगे ना जहां ये बैठे हुए हैं आपके पर्सन, बिल्कुल भी सॉफ्ट जगह नहीं है ये। आप एक टेबल पे बैठ के देखो, लकड़ के, वुड के टेबल पे, ठीक है, and will you feel comfortable कि आप वहां पर पूरे twelve hours twenty four hours comfortably बैठ पाओगे? नहीं ना। लेकिन वहीं पर आपको एक सॉफ्ट चेयर मिल जाए या गद्दा मिल जाए बैठने के लिए, दैट विल बी कंफर्टेबल, है ना। वहां पर आप बिल्कुल चौबीस घंटे भी आपको बिठा लो, आप आराम से बैठ पाओ, जहां आराम से सो पाओ, आराम से लेट पाओ, दैट इज द कंफर्ट. यहाँ पर आपकी पर्सन की क्या एनर्जी है, जहां पर भी इस समय है आप उसके उनके थॉर्न देख रहे हो जिधर वो बैठे हुए हैं, जहां पर भी वो हैं, वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है इस टाइम में, बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। आपके साथ वो बहुत रियल थे, आपके पर्सन रियल थे आपके साथ, लेकिन इस समय बिल्कुल भी रियल नहीं है। वो दुनिया को दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि जैसे उन्हें आपकी ज़रूरत नहीं है और आप उनकी ज़िंदगी से चले गए हो तो उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा, लेकिन अंदर से वो कितने परेशान हैं ना वो अच्छे से समझ रहे हैं। देखो टेन ऑफ स्वॉर्ड की एनर्जी भी है, ठीक है, that is the energy of your person, ये आपके पर्सन की एनर्जी है। गॉट इट? तो डेफिनेटली अगर यह चीज़ आपके साथ रेजोनेट करे तो लाइक कमेंट फॉलो शेयर ज़रूर करें। This is all for today, thank you, bye bye and take care.